हेलो दोस्तों पवन स्पोर्ट्स टॉप में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त पवन चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज हम बात करने वाले लीनिंग विंट्स टॉंटी एट एस एल थी बेड्मिंटन रेकेट रिव्यों की लीटेल रिव्यों होगा डेमो परफॉर्मस और भी बहुत कुछ और यहां हमें लीनिंग से यह भी पता चला कि रैकेट और भी अलग अलग नामों से अलग अलग क 28 प्लस के नाम से स्पेसिफिकेशन बिल्कुल से मैं तो देखते हैं रैकेट खरीदने पर हमें इसके साथ क्या मिलता है यह फुल कवर बैग है और अगर बात करें इसकी कुछनिंग की तो कुछनिंग को चार से पांच मिलीमिटर की आसपास की कुछनिंगा दोनों तरफ औ तो माइन डेमेजेज और पानी से एक जो है आपका बचा रहेगा फिर्स्ट लुक अगर हम देखें तो कलर जो है यह देखिए अप कलर इसके बहुत ही अट्रेक्टिव और इसकी फिनिशिंग जो है क्योंकि हाइं रैकेट है डेफिनिटली फिनिशिंग जो है इस रेकट क की जो शाफ्ट है स्लिम शाफ्ट है यह आपको कुछ 7.3 से 7.4 मिलीमीटर्स की थिकनेस है इसकी और फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो कुछ फ्लेक्सिबल से मिड़ फ्लेक्स के बीच की है वहीं अगर हम वेट की बात करें तो 78 ग्रैम्स है बिना स्ट्रिंग्स के और बेसिक कि लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि स्ट्रिंग्स है इसके ओपर तो कुछ 85 ग्रैम्स का वीट है वहीं इसकी ग्रिप जो है वो एस वन है और यह लेंग्ट जो है ग्रिप की यह कुछ 200 मिलीमीटर्स आपको मिल जाती है अगर हम बात करें लेंग्ट की तो लेंग्ट है सि 24-28 LB लगाएंगे इसमें तो आपको एक तो डियूरिबिलिटी लॉंग लाइफ और आपको परफॉर्मस जो है वो बेस्ट मिलेगी क्योंकि अभी जो स्ट्रिंग जो डिली हुई है डीफॉल्ट इन्होंने फिल भी इन्होंने 24 LB पे जो है आपको स्ट्रिंग करके जो द प्लस लेवल के का यह रैकेट है में चाइना मिल जाता है और वहीं जैसे मैंने बताया था कि लीनिंग ने इस ट्रेक्ट को हाई-end रैकेट की के टिगरी में रख़ा है हाई-end में एंट्री लेवल या अफोडिबल हाई-end रैकेट तो दोस्तों हम जानते हैं कि के लिए परफेक्टली सूटेबल है अब ये कंफिग्रिशन आपको सस्ते रैकेट में दो धाई-जार के रैकेट में मिल जाती है तो आप लोग सोचते होंगे कि फिर इतना महंगा रैकेट लेनी की क्या ज़रू होता है तो यहां पर मैं चोटा से एक्जैंपल आपनों को देना चाहूंगा समय लिजिए कि आपके पास एक चोटी गाड़ी है और एक लक्शिरी गाड़ी है और आपको कुछ एक डिस्टेंस जाना सो दो सो किलो मेंटर तो देखिए दोनों गाड़ियां आपको पहुंचा देंगी वहां पर लेकिन वहीं जब आप बड़ी जो है और इसकी परफॉर्मेंस डेफिनेटली एक दो या धाई हजार के रैकेट से आपको बहतर मिलेगी तो स्पेशल फीचर्स के अगर हम बात करें तो सबसे पहला है यू एच्वी शाफ्ट मतलब अल्टरा फाइन हाई टेंसाल बायो में टेक्स शाफ्ट अब इसमें ऐसा होता है कि मैं आपको दिखाता हूं कि फर एक्जांपल जब भी आपको शॉट लगाते हैं तो शॉट खेल रहे होते हैं जब तो जिस टाइम पर रैकेट स्विंग कर रहा होता है या फिर गर बैके टेक्नोजी है यूजब शाफ्ट की इसके अंदर रैकेट अपनी पूजिशन पर जो है वापस आता है बिलकुल एक्विरेट बिलकुल जिस डिरेक्शन में गया है वैसे ही ऑपस डिरेक्शन में बिलकुल प्रॉपर आता है और वहीं उसी रिजन से आपको पावर और स्ट स्ट्रेंग्ट स्ट इस शॉट्स में आपको एक्स्ट्रा मिलती है टी बी नैनो पावर टेक्ट इसके अंदर किया है कि आपका जो नैनोमीटर कार्बन जो भी कार्बन फाइबर यूज किया है फ्रेम और शाफ्ट के अंदर और जिस तरह का लाइट वेट कमर्शिल तो देखिए ये एक high-end racket है तो इसमें अगर आप string tension जिस तरह से इन्होंने advice की है थोड़ी higher तरफ पे अगर आप वो भी डालते हैं तो racket की durability कोई compromise नहीं होगी performance आपको बिलकुल ample मिलेगी और क्योंकि आपको इस काफी variety है तो काफी variety of string चाहे वो 0.69 mm की BG 99 हो चाहे BG 66 Ultimax हो ये सारी strings आपको इस racket से अच्छी performance जो है देंगी तो बात करें अगर रैकेट की performance की तो देखिए जब मैं खेल रहा था से मुझे डेफिनिटली एक प्रीमियम फील आई और कहीं कहीं चोड़ी मोड़ी स्टोक्स लगाते वक्त फील भी हुआ कि थोड़ा से improvisation एक थोड़ी बहतर सी feeling आई तो वहीं net के आसपास और center of the court में रैकेट बहुत responsive बहुत ही communicative है आप किसी भी तरह की जो है ट्रॉप करें या टॉस करें या एक snapshot करें इरेक्ट की performance बहुत अच्छी थी वहीं अगर अब मैं थर्ड लाइन क्लियर की बात करूं तो देखिए जो impressive मुझे लगा ये सेंटर कोड पे या नेट पे उतन कम फिलोटी तो दोस्तो स्टाइलिस लगना किसको पसंद नहीं है हम सब स्टाइलिस देखना चाहते हैं और जब से सोचल मीडिया आया तब से हमारी लाइफ बिलकुल बदल गई है और ऐसा कोई भी दिन नहीं जाता जब किसी भी सोचल मीडिया प्लैटफॉर्म पे हम लोग active ना हो और अगसर हम लोग stories, selfies, videos जो है वो पोस्ट भी करते रहते हैं जिसके लिए हमें stylish लगना बहुत ज़रूरी है और presentable होना भी बहुत ज़रूरी है उसी के लिए आज एक नया product में लेके आया हूँ और वो है Olive Story जो इंडिया का first anti-pollution और completely natural ingredient से बना हुआ hair styling spray है with color protect तो बाल चाहे लंबे हो चाहे छोटे हो आपको एक strong hold मिलता है natural shine मिलती है कोई dryness नहीं कोई stickiness नहीं कोई stiffness नहीं कोई frizziness नहीं यहां तक कि आपकी damaged hair को भी repair करने में मदद देता है और यह एक aqua based product है जिसके अंदर आपको olive extract और keratin मिलता है जो बालों के लिए test पनी है तो बात करें अगर हम player category की तो पावर users है या आप all-round player है दोनों को सूट करेंगा लेकिन पहली option मैं कहूंगा अगर आप आवर यूजर है तो रेकट आप के लिए बहुत अच्छा है अगर बहुत अग्रेसे में बहुत स्पैसिज लगाते तो रेकट आपको बहु तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा डबल्स की तरफ इसका आप साथ है तो इस रेकट से खेलने के बाद मेरा फाइनल वर्डिक्ट और ग्राफ कुछ ऐसा है जहां power 8.1, performance 8.2, third line clear 8.1, control 8.3, durability 8.1 तो दोस्तों ये तो साथ मेरा experience रेकट के साथ और आप में से किसी के पास भी ये रेकट है तो अपने experience जरूर शेयर किजिए कहीं मैं गलत हूँ कहीं मैं सही हूँ जो भी है आप लिखिए और मैं उसका जवाब दूँगा and until then stay safe, stay healthy, watch healthy videos and have a great day.